आइए शुरुआत करते हैं। कंपनी अकाउंट का हम लोग प्रोराटा कर रहे थे और प्रोराटा में आपको बताए थे हम लोग कि प्रोराटा दो तरह का होता है। सिंपल में आप देखेंगे कि कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे। तो सिंपल में क्या होता है बोलिए, सिंपल में क्या होता है? सिंपल में अलॉटमेंट में कॉल्स इन एरियर नहीं होता है और कॉम्प्लेक्स में होता है। वहां पर एक है विदाउट टेबल, विथ टेबल। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं? विदाउट टेबल, ठीक है, क्योंकि इसमें कंडीशन नहीं है किसको कितना कितना दिया गया। आपके यूनिवर्सिटी में आया हुआ एक सवाल, आपके यूनिवर्सिटी क्या है, सारे यूनिवर्सिटी में कंपनी से इसी टाइप के सवाल आते हैं। Dynamic Limited made a public issue 15,000 equity share 10 each at a premium of ₹5 per share payable as follow. तो 10 और 5 कितना हो गया? 15। ऑन एप्लीकेशन 5 रुपया, लेकिन इसमें 2 रुपया प्रीमियम है, यानी प्रीमियम 5 था, 3 रुपया प्रीमियम क्या हुआ? अलॉटमेंट में चला गया। अलॉटमेंट 6 रुपया, उसमें 3 रुपया प्रीमियम है। तो देखिए शेयर का दाम 10 और 5 15, बट एप्लीकेशन में 5 ले रहे हैं, अलॉटमेंट में 6 ले रहे हैं तो 11 हो गया। 2 रुपया फर्स्ट कॉल ले रहे हैं तो 13 हो गया। बैलेंस कितना होगा? 2 रुपया फाइनल कॉल, यानी टोटल कितने एंट्री होंगे? 8 एंट्री। एप्लीकेशन were received, अब देखिए 15,000 शेयर बेचना चाह रहे थे, एप्लीकेशन कितना आ गया? 24,000 share. No allotment was made, कोई अलॉटमेंट हम लोग नहीं दे रहे हैं टू the applicant for 4,000 share. तो देखिए 24 में 4 चला गया, बच गया 20, यानी 4 के लिए Bank होगा। We are refunded along with letter of redress. Prorata allotment was made, prorata हम लोग कर दिए एप्लीकेंट फॉर 20,000 शेयर, यानी 20,000 शेयर होल्डर को प्रोपोर्शनेट अलॉटमेंट 15,000 शेयर कर दिया गया। यहां तक भी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। Mister A who had applied, applied को सर्कल में ले लो, अप्लाइड अलग होता है, अलॉटेड अलग होता है, क्योंकि यहां पर तो अप्लाई किया था लोग 20,000, उसको मिला 15,000। इसी तरह से ये 120 अप्लाइड किया था, उसको एक्चुअली मिला कितना? ये नहीं कि 120 के ऊपर आप सब काम करते हुए चले जाएंगे। बोलता है Mister A who had applied 120 share fail to pay allotment and both the call, यानी 120 शेयर जो अप्लाई किया था कितना अलॉट हुआ तो अभी हम लोग निकालेंगे। अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया, कॉम्प्लेक्स हो गया। फर्स्ट कॉल भी नहीं दिया, फाइनल कॉल भी नहीं दिया। Mister B who was allotted, allotted allotted है, सर्कल में लो, यानी इसको 60 ही शेयर दिया गया था, fail to pay to call, first call और फाइनल कॉल नहीं दिया।
Share of A and B were forfeited, A और बी का शेयर को फॉरफिचर किया जा रहा है after the final call was made, final call मांगने के बाद। All the forfeited shares were reissued, फिर सारे के सारे जो शेयर फॉरफिचर हुआ है मिस्टर सी को ही है, उसको 12 रुपया में दे दिया गया, 10 का शेयर 12 में। तो यहां पर भी कोई खास बात नहीं है, लेकिन आगे कुछ खास कर दिया है। So the journal entries in the book of Dynamic Limited to give effect to the above and also prepare a bank account. अब देखिए, also prepare a bank account, इसका मतलब Bank से रिलेटेड जितना भी ट्रांजैक्शन है उसको हमको नहीं दिखाना है। तो फिर प्रॉब्लम आ गया, क्योंकि हम लोग का आदत क्या है, Bank अकाउंट बिना लिखे हम लोग डायरेक्ट नहीं बना सकते हैं। तो क्या करना चाहिए, हम लोग थोड़ा देर के लिए इसमें सोच लेते हैं कि सिर्फ जर्नल एंट्री करना है, किसके बुक में, डायनेमिक लिमिटेड के बुक में। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं, और जब इसके बाद भी एक सवाल है जहां पर हम Bank को अलग करके आपको दिखा देंगे या इसी में दिखा देंगे। चलिए शुरू हो जाइए, थोड़ा जल्दी जल्दी बताइएगा। Bank account DR to equity share application account, equity share application account DR to equity share capital account, जितना बेचना चाहते हैं वहां जाएगा। कुछ वापस भी हुआ है Bank अकाउंट और कुछ एडजस्ट भी किए हैं equity share allotment account, premium भी है, तो यहां पर सिक्योरिटीज प्रीमियम भी होगा। सोच के देखिए कितना बड़ा एंट्री हो रहा है। प्रीमियम हमेशा जब आप करेंगे ना तो कैपिटल के नीचे ही करिएगा। आइए बिठाना शुरू करते हैं। थोड़ा देखिए, 24,000 इंटू कितना, 5। देखो जी, जितना से क्रेडिट उतना से डेबिट, लेकिन बेचना कितना चाहते थे बोलिए, तो ये 15,000 ही प्रीमियम और इसमें जाएगा। प्रीमियम कितना था, 2 रुपया प्रीमियम में चला जाएगा, 3 रुपया यहां चला गया, वापस कितना कर रहे हैं, तो 4000 पूरा का पूरा 5 रुपया वापस करेंगे। एक्सेस कितना आया था, तो 5000 एक्स्ट्रा बच गया, क्योंकि टोटल 24,000 एप्लीकेशन आया, 4,000 वापस कर दिए तो बच गया 20। 20 में से 15,000 हम बेचना चाहते थे, जो बेचना चाहते हैं वही कैपिटल में जाता है, तो प्रोपोर्शनेट क्या हुआ 5,000, तो 5,000 इंटू 5, डेबिट और क्रेडिट बराबर हो जाना चाहिए। ये एंट्री को बढ़िया से समझिए आप लोग भी, जो ऑनलाइन कर रहे हैं, जितना आएगा यहां पर लिखेंगे, जितना से क्रेडिट उतना से डेबिट, जितना बेचना चाहते थे वो कैपिटल में जाएगा, बट वहां प्रीमियम भी है तो प्रीमियम में ले गए, जो वापस करना चाहते हैं वापस कर दीजिए 4,000, तो बच गया 20,000, 15,000 यहां, तो 5,000 एडजस्ट कर रहे हैं, यहां तक हो गया एंट्री। अब हम लोग क्या करेंगे, अलॉटमेंट, सिक्योरिटीज प्रीमियम है ना, देखो ये बंदा जिसको भी फॉरफीचर करेंगे, जो अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया, एक प्रीमियम का पैसा दिया, दूसरा प्रीमियम का पैसा नहीं दिया, ये ध्यान रखिएगा। तो 5 रुपया प्रीमियम धपाक दबर नहीं मार दीजिएगा, ऑलरेडी 2 रुपया प्रीमियम दिया है तो 3 रुपया होगा। एंड यही एंट्री बहुत अच्छा एंट्री है। यहां समझने वाला बात है कि अब अलॉटमेंट में सारा काम कितना के ऊपर करेंगे हम, 15,000 इंटू अलॉटमेंट का पैसा बताइए कितना है, बोलिए 6 रुपया है, बट ये 6 रुपया दो भागों में बटेगा, 3 रुपया यहां और 3 रुपया प्रीमियम में। अब यहां पर थोड़ा सारे लोग ध्यान दीजिए, कॉल्स इन एरियर हुआ है, वहां पर क्वेश्चन में क्या बोला है बोलिए, बोल रहा है कि mister A who had applied 120 share fail to pay allotment money. तो आप यहां पर 120 मत लिखिएगा, पहले अभी हमको देखेंगे कि 120 शेयर के लिए अप्लाई किया था बट उसको अलॉट कितना हुआ। तो अब यहां पर एक वर्किंग करेंगे हम लोग, वर्किंग में आ जाइए।
हुआ जी यहां तक बोलो। देखो हमने क्या किया, यहां ध्यान दीजिए। सबसे पहला बात, कहां कहां लोग गलती करते हैं जब भी इस टाइप के सवाल आते हैं, लोग कहां गलती करते हैं, ऑनलाइन वाले भी समझिए, ऑफलाइन में जो बैठे हैं वो भी समझिए। देखो हम लोग अलॉटमेंट जितना से डेबिट उतना से क्रेडिट करेंगे, बट ऑलरेडी यहां पर देखिए अलॉटमेंट पहले से क्रेडिट किया हुआ है कितना, 25,000। तो हम लोग 90,000 माइनस 25,000 तो कितना करेंगे बोलिए, 65,000। ये सिंपल pro-rata का इफेक्ट खत्म हुआ, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब जरा यहां ध्यान दीजिए, यहां पर calls in arrear mister A ने मिस्टर ए को कितना शेयर अलॉट हुआ इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। यहां पर हमने लिखा अलॉटेड, यहां अप्लाइड। जब भी इस टाइप के सवाल करेंगे pro-rata, एंड जनरली जितने भी यूनिवर्सिटी में सवाल आते हैं वहां पर अप्लाइड, अलॉटेड वर्ड पर बहुत ध्यान दीजिएगा। यहां पर जैसे देखिए 20,000 शेयर के लिए अप्लाइड किया था, बट कंपनी ने pro-rata 15,000 शेयर अलॉट किया। तो मिस्टर ए 120 शेयर अप्लाइड किया था, तो इसको अलॉट कितना हुआ, एक्स मान लिए, तो एक्स का आ गया 90। अब सिंपल सा सोचिए कि 90 शेयर के ऊपर उसने क्या नहीं दिया अलॉटमेंट। अरे जितना अलॉट हुआ उसके ऊपर ना, 120 से तो कोई मतलब नहीं है। तो देखेंगे जी 90 शेयर के ऊपर अब 6 रुपया नहीं दिया, तो बोलेंगे सर 540 बाहर लिखिए। नहीं लिखेंगे 540 बाहर। क्यों नहीं लिखेंगे 540 बाहर? इसलिए कि इसने तो 120 शेयर के ऊपर पैसा दिया था, कितना, 5 रुपया करके, बट उसको शेयर तो अलॉट हुआ 90, यानी उसका पैसा तो यहां पर 3 शेयर के ऊपर पड़ा हुआ है। देखेंगे 120 एंड 90, 30, 30 शेयर के ऊपर उसका पैसा पड़ा हुआ है, कितना करके। बट ऐसे हम लोग थोड़ा ना निकालते हैं, हम लोग ऐसे निकालेंगे excess amount paid by mister A at the time of application. ये जो यहां पर अलॉटमेंट में पैसा रखा गया 25,000, ये pro-rata प्रपोर्शनेट सभी का है, 25,000 शेयर होल्डर का। यानी ये जो 25,000 रुपया यहां पर रखा हुआ है ये टोटल 15,000 शेयर होल्डर का है। तो यहां पर मिस्टर ए को कितना शेयर दिया गया, तो इसका कितना रुपया रखा हुआ है। तब हम यहां पर 540 में से 150 वापिस माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा 390। कोई कैलकुलेटर लेके बैठिए, इसमें से इतना माइनस करिए, देखिए कितना आ रहा है, देखो इसके बाद आसान है, बट यहां फिर से समझना है। ये तो ठीक है जी, 24,000 शेयर आया, 15,000 बेच रहे थे तो 15,000 कैपिटल में जाएगा, प्रीमियम भी 15,000 के ऊपर लिए, यहां तक तो कोई कहानी नहीं है। एक्सेस आता है तो रिफंड करते हैं, यहां पूरा नहीं रिफंड किए इसलिए तो प्रोराटा हुआ, 5,000 रख लिए। ये जो 5,000 रखा गया अलॉटमेंट का पैसा, ये अलॉटमेंट में एडजस्ट होगा। अलॉटमेंट में अब हम लोग 15,000 के ऊपर काम करेंगे 6 रुपया करके, बट 3 रुपया प्रीमियम है, 3 रुपया कैपिटल में जाएगा, यहां तक तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अलॉटमेंट जितना से डेबिट उतना से क्रेडिट, बट ऑलरेडी क्रेडिट हम 25,000 करके रखे हैं, इसलिए 90,000 में 25,000 माइनस कर दिए। अब कहानी में ट्विस्ट आता है कि मिस्टर ए ने 120 शेयर अप्लाइड किया था, तो उसको अलॉट कितना हुआ, क्योंकि ये तो प्रोपोर्शनेट है, प्रोराटा है। तो हम लोग ने देखा कंपनी 20,000 शेयर होल्डर को 15,000 शेयर अलॉट किया। अब बोलेंगे सर 20,000 कहां से आ गया? अरे आया नहीं, 4,000 रिफंड कर दिए, 24 में 4 रिफंड कर दिए, तो वहां पर क्या बोला है, 20,000 शेयर को ही ना प्रोराटा दिया है। तो यहां पर हम देखेंगे कि 120 शेयर मिस्टर ए ने अप्लाइड किया था तो उसको 90 शेयर मिला। अब बोलेंगे सर 90 के ऊपर वो 6 रुपया नहीं दिया, ऑफकोर्स नहीं दिया 6 रुपया, 540। फिर बोलेंगे 540 क्यों नहीं लिखे? इसलिए 540 नहीं लिखे क्योंकि प्रोपोर्शनेट अलॉटमेंट में अगर अलॉटमेंट में किसी भी तरह का कॉल्स इन एरियर होता है तो वो कॉम्प्लेक्स हो जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर जो एक्सेस अमाउंट 25,000 पड़ा हुआ है वो 15,000 शेयर होल्डर का है, उसमें मिस्टर ए का भी कुछ ना कुछ पड़ा हुआ है। तो कितना पड़ा हुआ है, 25,000 डिवाइड बाई 15,000 शेयर, तो 90 शेयर का कितना, 150। आप बोलेंगे सर इतना जो घुमा के बोल रहे हैं, यहीं पर नहीं बोल सकते हैं सर 120 शेयर के ऊपर बंदे ने 5 रुपया करके दिया, बट उसको 90 हुआ, यानी 30 शेयर उसको कम मिला, तो 30 शेयर के ऊपर 5 रुपया करके ज्यादा दिया तो 150 रुपया दिया था, जिसको यहां एडजस्ट करना है। ठीक है, एडजस्ट कर लिए, जैसे भी समझिए, बट हम लोग ऐसे समझेंगे। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा बताइए, फर्स्ट कॉल कितना के ऊपर मांगेंगे?
बोर्ड की तरफ आपका ध्यान होना चाहिए। सारा काम 15,000 के ऊपर हो रहा है, ठीक है। तो 15,000 इंटू 2, जितना से डेबिट उतना से क्रेडिट। बट देखिए कॉल्स इन एरियर हो रहा है, मिस्टर ए 90 शेयर के ऊपर, अगला दो कॉल भी नहीं दे रहा था, अभी यहां से बी और जुट गया है, कितना शेयर के ऊपर 60। तो टोटल यहां पर 150 शेयर होल्डर ने 2 रुपया करके नहीं दिया, 30,000 में 300 चला गया, 29,700। या आप बोल सकते हैं 15,000 लोगों में से 150 लोग नहीं दे रहा है। फिर से समझिए, ये तो 90 था ही जो हम निकाले थे, प्लस फर्स्ट कॉल में मिस्टर बी ने भी पैसा नहीं दे रहा है, तो मिस्टर बी 60 शेयर लिखा हुआ है। सेम फाइनल कॉल में भी होगा, 15,000 शेयर के ऊपर फाइनल कॉल भी हम लोग कितना मांगेंगे, 2 रुपया। बट यहां पर भी दो लोग ए और बी ये दोनों मिलके 2 रुपया नहीं दे रहा है, क्योंकि फाइनल कॉल में भी कितना है। चलिए यहां तक कीजिए जल्दी से, बढ़े आगे। देखो यहां ध्यान से, इसको मिटा रहे हैं क्योंकि यहां तक तो किसी को कोई प्रॉब्लम होना ही नहीं चाहिए। अब क्या बोल रहा है, दोनों का शेयर को फॉरफीचर करो और री इश्यू करो। फॉरफीचर का एंट्री बोलिए, इक्विटी शेयर सिक्योरिटीज प्रीमियम भी होगा, calls in arrear account to share forfeiture account. यहां पर सोचने वाला बात यह है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोलने जा रहे हैं। अगर हम पहले से पूरा सवाल को जब हम पढ़े थे उसी समय अगर हम जान जाते कि फॉरफीचर कितना हो रहा है तो कितना मजा आ जाता। यानी 8 एंट्री अभी आपने किया है, ये 9th entry है, और ये फॉरफीचर का अमाउंट अगर आपका सही आ जाता है तो आप बोलेंगे कि हमारा यहां तक तो सही है, इसके बाद दिक्कत कहां है जी।
तो आइए हम लोग पहले देख लेते हैं कि फॉरफीचर में क्या अमाउंट आएगा। ये एक ट्रिक है, फॉरफीचर मीन्स होता है, आप लोग भी यहां बैठे हुए हैं जो ऑनलाइन में पढ़ाई कर रहे हैं, फॉरफीचर का मतलब शेयर का फॉरफीचर नहीं होता है, क्योंकि जब तक पूरा पैसा नहीं देंगे तब तक शेयर कंपनी नहीं देगा। जो आप अमाउंट देते हो उसका फॉरफीचर होता है। तो चलो प्रीमियम को छोड़ के, तो आइए हम लोग देखते हैं amount forfeited by the company. A ने कितना दिया था बोलिए? 90 शेयर के ऊपर दिया था, 5 रुपया जरूर दिया था, बट 2 रुपया प्रीमियम हटा दो तो बचा कितना? ओनली एप्लीकेशन दिया था, ये भी आप जानते हैं। तो 90 शेयर के ऊपर 3 रुपया, 270 प्लस एक्सेस पेड किया था, वो भी तो एक्सेस रह गया था कंपनी के पास 150, यानी 420 रुपया तो ए का फॉरफीचर हो गया। कोई दिक्कत? बी ने कितना दिया? देखो बी का 60 शेयर है, एप्लीकेशन का वो पैसा दिया है और अलॉटमेंट का भी दिया है। तो एप्लीकेशन में 5 रुपया था बट उसमें 2 रुपया निकल गया, निकला ना 2 रुपया। आप बोलेंगे सर 2 रुपया क्या निकाल रहे हैं? अरे प्रीमियम निकाल रहे हैं, प्रीमियम का पैसा प्रीमियम में। तो 60 शेयर इंटू 3, ठीक है। अलॉटमेंट में कितना है? 6 रुपया, बट उसमें 3 रुपया प्रीमियम का चला गया, क्योंकि टोटल 5 रुपया जो प्रीमियम था, 2 रुपया था एप्लीकेशन पे और 3 रुपया किसके ऊपर था? अलॉटमेंट के ऊपर। बट एप्लीकेशन में जो 5 रुपया था उसमें 2 रुपया चला गया, अरे ये 5 में से 2 चला गया तो ये 3 बचा। ये एप्लीकेशन का बात कर रहे हैं हम लोग। और अलॉटमेंट में कितना था? 6 रुपया, बट उसमें से भी 3 रुपया चला गया तो 3 रुपया। तो क्या हुआ? 6 रुपया टोटल हुआ। यानी 60 शेयर के ऊपर 6 रुपया करेंगे तो कितना टोटल फॉरफीचर कितना होना चाहिए? निकल तो गया। अब देखिए कितना मजा आएगा जब यहां पर आप बनाएंगे तो। इसका मतलब यह हुआ ए और बी का कंपनी कितना रुपया फॉरफीचर करेगा? 780। कैसे हुआ? 90 शेयर के ऊपर ए ने सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन दिया 3 रुपया, 2 रुपया चला गया प्रीमियम, 270 और एक्सेस तो पूरा का पूरा चला ही जाएगा। बी ने 60 शेयर अलॉट हुआ था, यह बात अलग है कि 90 हम लोग को निकालना पड़ा था, क्योंकि ये अलॉट 90 हुआ था, एप्लीकेशन ज्यादा का दिया था, हम उसके ऊपर नहीं जा रहे हैं बैक। 60 शेयर के ऊपर सिर्फ बी ने एप्लीकेशन और अलॉटमेंट दिया, क्योंकि फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल नहीं दे रहा है। तो एप्लीकेशन में 5 रुपया था, 2 रुपया प्रीमियम चला गया तो 3, अलॉटमेंट में 6 रुपया था, 3 रुपया चला गया तो 3, 6 रुपया, तो हो गया 60 इंटू 6 360, 780। अब देखो टोटल हम कितना शेयर फॉरफीचर कर रहे हैं, 150। फाइनल कॉल के बाद, ठीक है। इसमें जो ए था 90 शेयर, प्रीमियम का पैसा नहीं दिया है, एप्लीकेशन में तो दे दिया, अलॉटमेंट में नहीं दिया। अलॉटमेंट में प्रीमियम कितना था, ठीक है। कॉल इन एरियर 3 जगह हुआ है, कितना कितना हुआ है जरा बताइए तो। 3, 390, 300 और 300 जोड़ दीजिए 990। ये दोनों में से इसको माइनस कीजिए, देखिए 780 ही आएगा। कीजिए जल्दी से, आ गया ना। इसी चीज के बारे में हम बात कर रहे हैं। मान लीजिए कोई भूल से, समझिएगा भूल कहां होता है, मान लीजिए कोई भूल से यहां पर 90 इंटू 5 लिख दिया, क्योंकि 5 रुपया प्रीमियम था, सोचेगा अरे प्रीमियम का पैसा नहीं दिया, अरे प्रीमियम का पैसा नहीं दिया, बट एप्लीकेशन में एक प्रीमियम था वो तो दिया था, लेकिन मान लीजिए अगर भूल हो गया वहां पर एग्जाम में, तो 5 लिख दिए, तो आपको पता चलेगा ना कि 780 नहीं आ रहा है, मतलब हम कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं, तो आप तुरंत खोज सकते हैं। अगर नहीं खोजना चाहेंगे तो यहां पर यह अमाउंट लिख के बैलेंस कर सकते हैं, कुछ भी तो कर सकते हैं ना। तो चलिए यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब रीइशू कीजिए, कितना हुआ रीइशू, बोलो बोलो जल्दी बोलो, कितना करके कर रहे हैं? Bank अकाउंट डीआर, कम में तो नहीं बेच रहे हैं, ज्यादा में बेच रहे हैं, तो इक्विटी शेयर तो सिक्योरिटीज, हाँ कितना बोले जरा बताइएगा फिर से एक बार। सारा 12 रुपये में बेचे हैं, तो कितना बेच रहे हैं हम लोग? 150 पूरा ही ना बेच रहे हैं, कोई कंडीशन अप्लाई है क्या? कितना आएगा बोलिए, बोलो थोड़ा अमाउंट जल्दी जल्दी बोलो। इसका मतलब ये हुआ, ये टोटल जो फॉरफीचर हुआ है वो मेरा ट्रांसफर हो जाएगा कहां पर, तो लास्ट एंट्री कीजिए, ये 780 पूरा का पूरा इसलिए चला गया क्योंकि रीइश्यू के वक्त आपको कोई लॉस नहीं हुआ। नियम है being balance amount transfer to capital reserve, तो बैलेंस क्या, टोटली बैलेंस हो गया, क्योंकि 780 में से हमको कुछ भी नहीं लगा।